बढ़ती हुई जनसंख्या के साथ साथ किसानों की जोत दिन प्रति दिन घट रही है। लगु अथ्वा किसान उत्पादक संग्ठन बनाई जाएं। जिससे वे सामुहिक तोर पर कृषी के लिए आवशक इनपुट्स मशीनों आदी का प्रबंद करके कृषी लागत को कम कर सकें। तथा अपने उत्पादन का सीधा विपनन करके अधिक मुल्य प्राप्त कर सकें हर्याना सरकार द्वारे इस उदेशे से लगु प्रिशक कृषी वेपार संग हर्याना का गठन किया गया है। अगबानी, पशुपालन और मचली पालन आदी जुड़े हुए हैं। तीन वर्ष के लिए उनकी हैंड वोल्डिंग एंड मैनेजमेंट करने का कारे शुरू किया है। पर्दानमंत्री जी का जो लक्स है देश के किसानों की आमधनी बढ़ाना है। उसमें हर्याना जो है अगरनी परदेश होगा और हर्याना के किसानों की आमधनी बढ़ाने में ये योजना साइक से दोगी। हमारे माननी परदानमंत्री स्री नरेंदर बोदीजी ने पिछले बजट में पूरे देश में दस जारे प्यों बनाने का लक्स था। हर्याना में इस काम में बहुत परगती की है। सफैक में अमले के तौर पर एक मैनेजिंग डारेक्टर, एक संयुक्त निदेशक और पाँच कंसल्टेंट्स का दल मुख्याले पर कारे रथ हैं तथा किसानों के साथ सीधी कारे करने के लिए 29 कॉडिनेटर हैं जिनमें कुल 22 लोग सभी 22 जिलों में तथा साथ लोग वर्जे में 31 मार्श 2020 तक 452 FPO के स्थाफना की जा चुकी है हर्याना जिसमें बागवानी, किशी, दूद, मचली, पालन के सान्ने FPO शामिल हैं और वर्ष 2022 तक इस संख्या को 1000 तक पहुंचाने का लक्षे है मुझे ये बताते हुए बड़ी खुशी की बात है कि हर्याना में 393 कलस्टर हमें बागवानी के चुने हैं आज के दिन 400 से ज्यादा हम फार्मर्स, प्रूसर और्गनाईजेशन्स बना चुके हैं यह FPO's आज के दिन आगे बढ़ते हुए Integrated Pack Houses भी अब लड़ाना शुरू कर चुके हैं हम आशा करते हैं आने वाले साल दो साल में 400 इस तरह के Integrated Pack Houses हमारे हर्याना में शुरू हैं किसानों की जो आमदनी है वो भी कई गुना बढ़े थी और Market Forces और Market के Specialists भी किसानों की मदद करते हुए आएंगे आशा करते हैं कि आने वाले समय में हमारी यह बागवानी की क्रांती चारों तरफ ठैलेगी और किसान बहुत प्रसंद होगा नव निर्मित 210 FPO में से 65 FPO के 1150 अगरनी किसानों की तथा इन ही FPO के 50 Board of Director का प्रिशक्षण एबं भ्रमन कराया जा चुका है इन FPO के 75,581 किसान सदर्स्यों का सूचन समंधित डाटा FPO Portal पर अपडेट किया जा चुका है तथा इस वर्ष एक लाग किसानों की सूचना का डाटा इस Portal पर डालने का लक्षे है किसान भाई Swag की वेबसाइट पर एक FPO के निर्मान की प्रक्रिया जानकर ओनलाइन भी आवेदन भेज सकते हैं जिससे FPO के गठन में समय की बचत होगी Swag किसानों की हैंड होल्डिंग के लिए तीन सालों तक कटी बद्ध है जिसके लिए एक FPO को पहले Swag के साथ जो Company Act में रेइस्टर हो चुकी हो उस FPO को सूची बद्ध होना अनिवार रहे है सूची बद्ध होने के लिए FPO अपने जिला पर योजना समन्मेक के माध्यम से या सीधे मुख्याले पर अपना आवेदन देना होता है जिसके मुख्य दस्तावेज हैं Swag से जुडने के लिए FPO का आवेदन पत्र भरा हुआ नामंकन फॉर्म, इनकॉर्परेशन सेटिफिकेट, FPO के मेमोरेंडम आफ एसोशेशन और आर्टिकल आफ एसोशेशन की कौपी, बैंक अकाउंट पास्बुक की कौपी, FPO से जुड़े किसानों की सूची दोसो से एक हजार किसानों तक आठ लाग से चालिस लाग रुपे तक की हैंड होल्डिंग का प्रावधान इन सुविधाओं के अंतरगत है जिसमें FPO के मॉबिलाइजेशन, अग्रनी किसानों का प्रशिक्षन एवं भ्रमन, FPO के बोर्ड आफ डारेक्टर्स का प्रशिक्षन एवं भ्रमन, स्थानिय संसाधन व्यत्ती का महिंताना, क्रिशी प्रदर्शन, FPO की रेजिस्टेशन फीस वा लीगल क्लियरेंस, FPO के आफिस वा बिजली के बिल का भुक्तान, कंप्यूटर वा फरनीचर इत्याधी का भुक्तान, शेहर कुंजी अनुदान दिया जाता है। करने का कार्य प्रगती पर है। 293 बागवानी फसल समुहूं की मैपिंग की जा चुकी है। इन समुहूं की मुख्य फसलों के क्षेत्र वा पैदावार समद्धी डाटा, खंड और गाम के अनुसार डिजिटाईज किया जा चुका है। इस कार्यक्रम के अन्तरगत प्रतेक फसल कलस्टर में एक एकिकरत पैक हाउस बनाने की योजना है। जिसके लिए सत्तर से नब्बे प्रतिशत का अनुदान दिया जाता है। जिसमें एकिकरत पैक हाउस में उत्पादन संग्रह एकाई, ग्रेडिंग, पैकिंग लाइन, प्रात्मिक प्रसंसकंड केंद्र, पैकिंग और पैकेजिंग, सोलर पावर और वेस्ट मैनेजमेंट, ई-प्लेटफॉर्म तथा सम्मन्दिद इंफ्रस्ट्रक्चर, डीटेल आउटलेट और उत्पादन भंडारन तथा पैदावार की ढुलाई हेतु, वातानु कूलित वा गैर वातानु कूलित वाहनु की सुवधाएं शामिल हैं। मशीन तथा उसकी केमत से सम्मन्दिद जानकारी स्वैक पोर्टल पर www.swackharyana.org.in पर ओनलाईन प्राप्त की जा सकती हैं। विशेशक्यों की टीम द्वारा गैन अवलोकन के उपरांत उचित प्रोजेक्ट की सलह उपलब्द कराई जाती हैं तथा स्वैक FPO को आशेपत्र जारी करता है। FPO विश्तरित रिपोर्ट तयार करता है जिसका कमेटी द्वारा आंकलन उपरांत अनुमदन किया जाता है। इसके बाद FPO को प्रोजेक्ट रिपोर्ट की स्विक्रिती जारी कर दी जाती है। FPO अपने प्रोजेक्ट स्थापना के दौरान मुखे चार किष्टों में अनुदान राशी लेने का पात्रफ है जो क्रमश है 25, 40, 25 और 10 प्रतिशत होती है। ये राशी स्वैयोक्त निरीक्षक टीम द्वारा प्रोजेक्ट के निरीक्षन के बाद ही जारी की जाती है। हर्यान सरकार का अगले तीन वर्षों में लगभग 400 पैक हाउस बनाने का लक्षे है। अभी तक ऐसे तीन पैक हाउस बनकर तयार हो चुके हैं। इसके अलावा सफैक 31 मार्च 2020 तक 62 FBO को LOI यानि Letter of Intent जारी कर चुका है। जिसमें इन 62 प्रोजेक्ट की कुलागत 183 करोड 52 लाख रुपे और सबसीडी लगभग 155 करोड 35 लाख रुपे है। स्वैक किसानों के लिए एडवाईजरी सर्विसिस और मार्किट की सुविधाओं के लिए कटी बद्ध हैं। अपनी कुशल सेवा उपलब्ध कराएगी। जिसमें टीम लीडर के अलावा अन्य प्रोफेशनल शामिल है। स्वैक ये एक्सपर्ट अपनी कलस्टर में जाकर FBO को गाइड करते हैं। फिर भी यदि कोई किसान या FBO किसी प्रकार की जानकारी लेना चाहता है। तो मुख्याले पर स्वैक कार्याले में संपर्क कर सकता है। इन सुविधाओं के कारण किसान सीधे क्रिशी बाजार से जुड़कर उप्युक्त दामों पर अपने उतपादों को बेचने में सक्षम हो रहे हैं। इन सुविधाओं से जहां बागवानी को बढ़ावा मिलेगा वही किसानों के आये में भी अद्भुत व्रद्धी होगी। पूरा करपाएं। अपने इनी उद्देश्ये के माध्यम से स्वैक भएणाराजये में क्रिशी जगत को एक नए स्थफ लाने का प्रियास कर रहा है। जिससे वो अपने किसानों के कल्याण वा भारत के नव निर्मान में अपना योगदान दे सकें। स्वैक, किसानों के स्वर्निम भविशे के ओर एक मजबूत कदम